ओम सभी को नमस्ते जी। आप सब Exercise व्यायाम करने से पहले स्ट्रेचिंग तो करते ही होंगे, सब करते हैं, पाँच मिनट दस मिनट है ना, शरीर को खोलने के लिए। क्या होगा अगर मैं आपको कुछ ऐसे अभ्यास बता दूं जिसको आप अगर स्ट्रेचिंग की जगह करने लग जाए तो पता है क्या होगा? आपका शरीर अंदर से मजबूत हो जाएगा, आपके चेहरे पर तेज आएगा, अंदर का सिस्टम यानी बॉडी के फंक्शन आपके मजबूत हो जाएंगे, आपकी सेक्सुअल एनर्जी बढ़ेगी जिससे पावर भी बढ़ेगी और आपका ब्रेन शार्प होगा और आपको workout के लिए बहुत सारी बॉडी आपकी एनर्जी देगी आपको। और ये सब फायदे स्ट्रेचिंग से स्ट्रेचिंग से नहीं मिल सकते हैं, तो क्यों ना हम स्ट्रेचिंग की जगह आसन करना चालू कर दे। तो ठीक है, तीन तरह के आसन जो कि आपको आज मैं बताने वाला हूँ। इन आसन को आप workout से एकदम पहले कर लो, दस मिनट निकाल कर। workout का जो फ़ायदा है वो आपको अलग मिलेगा, इन अभ्यास का आसन का फ़ायदा वो आपको अलग मिलेगा। सबसे पहला है धनुरासन, बहुत पावरफुल आसन, पावर बहुत अच्छी लगती है इस आसन को करने में। इस तरह सीधे ज़मीन पर लेट जाओ उल्टे, पहले एक टांग पकड़ो अपने हाथ से, फिर दूसरी टांग हाथ से पकड़ो, फिर छाती और मुंह को ऊपर उठाओ जितना हो सके। इस तरह होल्ड करके रखो, जितनी ताकत है आपके अंदर उतनी ताकत से होल्ड करके रखो। इस आसन से आपकी सभी मसल्स एकदम स्ट्रेच हो जाएगी, खुल जाएगी, पावर आएगी उनके अंदर। आप अगर ध्यान से देखो तो इस आसन से आपकी हर मसल्स पर प्रेशर आ रहा है, एकदम हर मसल्स पर, और ये डाइजेशन को मजबूत करता है। इस तरह आप दो बार तो करें ही करें ये आसन। और भाई आप बहुत सारी वीडियोस मिल जाएगी, धनुरासन सर्च कर लेना, अच्छे से सीखें, गलत गलत मत करें, ठीक है। दूसरा भुजंगासन। सबसे पहले तो तरीका देखो भुजंगासन करने का। उल्टा लेटकर इस तरह दोनों हाथों को ऐसे रखकर ऊपर उठा देना है आगे के शरीर को। आपकी कोहनियाँ पसलियों से टच होनी चाहिए, मतलब अंदर होनी चाहिए, बाहर नहीं निकालनी, और कोहनी सीधी नहीं रखनी, इस तरह बैंड रखनी है। और श्वास भरकर इस तरह ऊपर उठकर होल्ड करके रखना है, पूरी बॉडी को ऊपर उठाकर रखना है। बाकी आपको बहुत सारी वीडियोज़ मिल जाएगी इस आसन की भी। सही करें जितना हो सके, सही सीखे, एक भी गलती ना करे। ये आसन आपके लंग्स को मजबूत करेगा, फेफड़ों को मजबूत करेगा। जो आपकी सांस फूलती है ना Exercise के टाइम, वो नहीं होगा, भुजाएं मजबूत होगी, ब्लड सर्कुलेशन अच्छा करेगा आपकी आर्म फोर आर्म्स मसल्स का, भुजाओं का। तीसरा ताड़ासन। पूरा सीधा खड़े हो जाए, एकदम सीधा, बॉडी को सीधा रखना है। हाथों को इस तरह ले जाओ ऊपर की ओर, सर के ऊपर इस तरह हाथों को मिला लो और ऊपर ले जाओ, श्वास भरो छाती में, एड़ियों को ऊपर उठा दो और उठा कर रखो पूरी बॉडी को ऊपर, पूरी बॉडी एकदम स्ट्रेच कर दो खींच कर, श्वास भर कर रखो। इस आसन से पूरी बॉडी एकदम रिलैक्स होगी, शांत होगी, दिमाग शांत होगा, एकाग्रता बढ़ेगी। जो करोगे आप उसी पर, आपका ध्यान उसी पर रहेगा, मन शांत होगा, मसल शांत होगी। इसलिए दस बार ताड़ासन करें, श्वास के साथ ध्यान रहे। उसके बाद जब आपके Exercise व्यायाम जो आपको जो भी आप करते हो वो करें। और जब Exercise व्यायाम कंप्लीट हो जाए, Exercise से पहले तो आपको ये तीन आसन करने हैं, और जब आपके Exercise व्यायाम जिम जो भी आप करते हो वो Exercise ख़त्म होने के बाद आपको दो आसन और करने हैं बाद में।
पहला है शीर्षासन। शीर्षासन आप एक मिनट कर लो एक बार। दूसरा है प्राणायाम। प्राणायाम आप एक एक मिनट तीन बार कर लो। प्राणायाम लेकिन आप तभी करो जब आप शुद्ध ऑक्सीजन में workout करते हो। अगर आप जिम करते हो तो सुबह का समय निकाल कर प्राणायाम कर लो, ठीक है ना, जिम में प्राणायाम नहीं करना। तो बस ये आसन करना स्टार्ट करो जो मैंने आपको बताया। भाई स्ट्रेचिंग की जगह आप ये करके देखो और फिर देखो कितना फ़ायदा मिलेगा। जो workout है उसका तो फ़ायदा मिलेगा ही, स्ट्रेचिंग का फ़ायदा अलग मिलेगा, बॉडी एकदम चेंज हो जाएगी, बहुत ज़बरदस्त। तो बस अगली वीडियो किस पे चाहिए कमेंट करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। ओम नमस्ते, हर हर महादेव।